हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे फिफ्थ क्लास की हिंदी की worksheet नंबर थ्री ए, जो कि 5 अप्रैल 2021 की है और आज मंडे है तो आपकी हमेशा की तरह ए और बी worksheet आएंगी। तो अभी हम ए worksheet कर रहे हैं, बी worksheet की link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उधर से आप बी वाली भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो worksheet को शुरू करने से पहले जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास ही पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. प्यारे बच्चों नमस्ते, आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। बातें करना सबको अच्छा लगता है। हम जब किसी से बातचीत करते हैं तो इस बातचीत को संवाद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संवाद। तो इसी के आधार पर हमारा प्रश्न एक है। नीचे एक चित्र दिखाया गया है जिसमें एक छोटी लड़की गुब्बारे वाले से गुब्बारे खरीदना चाहती है। आप इस चित्र को ध्यान से देखिए और अपनी कल्पना के अनुसार लिखिए कि गुब्बारे वाला और छोटी लड़की में कौन-कौन से संवाद हो रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए एक चित्र है जिसमें आपको एक गुब्बारे वाला और एक लड़की दिख रही है। अब इसमें अपनी कल्पना का यूज़ करके हमें संवाद बनाना है। कुछ संवाद यहाँ पर बने हुए हैं, आगे की बातचीत हमें बनानी है। जैसे गुब्बारे वाला, गुब्बारे ले लो गुब्बारे। लड़की, अंकल मुझे भी गुब्बारे लेने हैं। गुब्बारे वाला, बेटी कौन सा गुब्बारा दूं? फिर लड़की क्या कहती है, वह हरा वाला जो आपके हाथ में है। गुब्बारे वाला, अच्छा बेटा बस एक ही दूं? लड़की, जी एक ही चाहिए। गुब्बारे वाला, ये लो बेटा। लड़की, अंकल कितने का है? गुब्बारे वाला, पाँच रुपए का बेटा। इस तरीके से हम संवाद बनाते हैं, यानी दो लोगों की आपस में बातचीत। तो ये मैंने बनाई है, आप अपनी तरफ से भी बना सकते हैं। अब देखिए प्रश्न दो है, सभी बच्चे बड़े होकर कुछ बनने का सपना रखते हैं और ऐसा भी होता है कि वह मन ही मन में इसके बारे में कुछ बातें करते हैं। आप भी अपने मन की बात लिखकर बताइए कि आप अपने सपनों को पूरा करने की कोशिश कैसे करेंगे। तो यहाँ पर बोला गया है कि हर बच्चा बड़ा होकर कुछ ना कुछ बनना चाहता है और यही उसका सपना होता है। तो अब आपको अपनी मन की बात लिखकर बतानी है कि आप अपने सपने को पूरा करने की कैसी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखो, मेरा नाम डैश है, इस रिक्त स्थान में आपको अपना नाम लिखना है। मेरा सपना है कि मैं बड़ी या बड़ा होकर डैश बनूं। आप क्या बनना चाहते हैं? जैसे यहाँ पर मैंने डॉक्टर लिख दिया, आप जो बनना चाहते हैं वो लिखिए। अपने सपने को पूरा करने के लिए मैं खूब मेहनत करूँगी और अच्छे से पढ़ूंगी। मुझे डॉक्टर की तरह बनकर गरीब बच्चों का इलाज करना है और इसके लिए मैं अपना मन खेलने के साथ साथ पढ़ाई में भी लगाऊंगी।
धरती पर हमारे दूसरे भगवान डॉक्टर ही कहलाते हैं, वो हमारी जान की रक्षा करते हैं। तो इस प्रकार से आपको कुछ पंक्तियाँ लिखनी है कि आप क्या बनना चाहते हैं और उसको आप कैसे पूरा करेंगे। तो इस तरीके से प्रश्न दो है और ये आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको समझ आई होगी। अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप लोग मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए जिससे वो भी जल्दी से जल्दी वर्कशीट को पूरा कर सकें। Thank you.